नमस्कार विद्यार्थियों, BA semester second exam 2023 part 3 Raja Mahendra Pratap Singh state university Aligarh के paper subject sociology society in India structure organization and changes में आपका स्वागत है। 75 important previous year exam solved MCQ की ये तीसरी सीरीज आपके सामने पेश है। Exam से पहले पूरा वीडियो देखें ताकि आपको मदद मिल सके। Question number 51, the myth of caste system पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? और वो लेखक थे नर्मदेश्वर प्रसाद। क्वेश्चन नंबर 52, हमारे देश का नाम भारत किस महान सम्राट के नाम से संबंधित है? आंसर है भरत। क्वेश्चन नंबर 53, जो गांव शहर की बाहरी सीमा से लगे होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें उपनगरी गांव कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 54, भारत में आज नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत क्या है? और वो प्रतिशत है लगभग 31%। क्वेश्चन नंबर 55, यह किसने कहा कि नगर और ग्राम में केवल एक मात्रा का अंतर है? ये कहने वाले थे मैकाइवर और पेज। क्वेश्चन नंबर 56, जनजाति उदाहरण हो सकता है जाति का। क्वेश्चन नंबर 57, परंपरागत हिंदू समाज कितने वर्णों में बांटा गया है? और वो वर्ण हैं चार, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे फिर अनुरोध कर दें, आपका प्यार लगातार मिल रहा है, आप चैनल्स को subscribe कर लें ताकि आपको नए नए अपडेट मिल सकें। like, comment, share अवश्य करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों तक ये वीडियो पहुंचे और उनका भला होगा तो आपका भी लाभ होगा, ऐसी हमारी कामना है। Question number 58, caste and race in India पुस्तक के लेखक कौन हैं? और वो हैं G S Ghurye. Question number 59, Arya Samaj के संस्थापक कौन थे? दयानंद सरस्वती। क्वेश्चन नंबर 60, निम्नांकित में से किसने जनजातियों को पिछड़े हिंदू नाम से संबोधित किया है? वो किया था जी एस घुरिये ने। क्वेश्चन नंबर 61, वर्तमान युग में जाति व्यवस्था को कमज़ोर बनाने में कौन से कारक उत्तरदायी हैं? और ये कारक औद्योगिकरण, नगरीकरण, यातायात के साधन, ये सभी कारक उत्तरदायी हैं। क्वेश्चन नंबर 62, भारत में घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? वो पारित हुआ 2005 में। क्वेश्चन नंबर 63, भारत के राष्ट्रीय एकीकरण नेशनल इंटीग्रेशन में कौन सी दशा बाधक है? तो ये तीनों दशा ही बाधक हैं, सांस्कृतिक विविधता, धार्मिक विविधता, जातिवाद, और इसका राइट आंसर है उपयुक्त सभी।
क्वेश्चन नंबर 64, भारत में बहुसंख्यक और अल्पसंख्यक का भेद व्यवहारिक रूप से किया जाता है धार्मिक आधार पर। क्वेश्चन नंबर 65, ग्रामीण नगरीय संबंध को स्पष्ट करने वाली दशा को क्या कहा जाता है? वो कहा जाता है ग्रामीण नगरीय सातत्य। आपसे फिर अनुरोध, अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दें। स्टूडेंट हमारी शक्ति है और स्टूडेंट ये कर दिखाएंगे कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा subscribe देकर ये वीडियो मिशन मुस्कान के साथ मुस्कुराते हुए आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएंगे, ऐसी हमारी आशा और विश्वास है। Question number 66, marriage and family in India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? K M Kapadia. Question number 67, Bharat में मुगल काल के दौरान निम्नलिखित में से किस धर्म की स्थापना हुई? वह धर्म था सिख, सिख धर्म। क्वेश्चन नंबर 68, जो दशा सामाजिक संबंधों तथा सामाजिक संरचना में होले, होने वाले परिवर्तन को स्पष्ट करती है उसे कहा जाता है सामाजिक परिवर्तन। क्वेश्चन नंबर 69, जातियों की उत्पत्ति का प्रजाति सिद्धांत किसने विकसित किया? और वो किया था हर्बर्ट रिजले ने। क्वेश्चन नंबर 70, भारत में संयुक्त परिवार के विघटन का प्रमुख कारण कौन सा है? वो है आधुनिक शिक्षा। क्वेश्चन नंबर 71, किसने जाति व्यवस्था का अध्ययन शुचिता और प्रदूषण की अवधारणा के आधार पर किया है? और वो उत्तर है Louis Dumont. Question number 72, निम्नलिखित में से कौन सा एक अधिनियम अंतर्जातीय विवाह की मान्यता प्रदान करता है? वह अधिनियम है विशेष विवाह अधिनियम 1954। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, सेवेंटी थ्री, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार महिला, भारत में महिलाओं की साक्षरता की दर कितनी है? और वो दर है 65.46% यानी परसेंट। क्वेश्चन नंबर 74, निम्नांकित में से कौन सी एक विशेषता ग्राम से संबंधित नहीं है? और वो है सामाजिक समरूपता। और 75 पार्ट थर्ड का 75 क्वेश्चन आपके सामने है। वर्तमान में भारत के किस राज्य में अनुसूचित जनजातियों यानी एसटी की जनसंख्या सबसे अधिक है? और राज्य है मध्य प्रदेश। आपको ये सीरीज पसंद आई हो तो चैनल को subscribe कर लिंक को अधिक से अधिक share करें, like comment कर अपना योगदान अवश्य दें। मिशन मुस्कान आपकी वजह से हो एक मुस्कान रोज़, इस अभियान को पढ़ाई के साथ साथ ज़रूर बढ़ाएं। परीक्षा में सफलता के लिए अग्रिम शुभकामनाएं व बधाई। जय हिंद, जय भारत, थैंक्स, धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ।